नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का your Growth channel पर। आज के वीडियो में हम स्टॉक ब्रोकर को समझेंगे कि एक स्टॉक ब्रोकर क्या होता है। आप सभी को, आप सभी ने मूवी तो देखी होगी ना हर्षद मेहता की, आपको पता है कि वो क्या थे। वो एक स्टॉक ब्रोकर थे जो कि लोगों के पैसे लेकर के स्टॉक मार्केट तक पहुंचाते थे और स्टॉक मार्केट से उन लोगों को स्टॉक्स दिलवाते थे। यही काम एक स्टॉक ब्रोकर का होता है। लेकिन दोस्तों, ये वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चाहूँगा कि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि ऐसे ही वीडियोज़ में लाते रहता हूँ चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया, स्टॉक ब्रोकर जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और ज़रूरी कड़ी हो जाते हैं स्टॉक मार्केट को चलाने के लिए। ऐसा क्यों? स्टॉक मार्केट में पैसा लगाने वाली ज़्यादातर पब्लिक होती है, जैसे कि आप, मैं, हम लोग क्या करते हैं, स्टॉक मार्केट में पैसा लगाना चाहते हैं। अलग-अलग कंपनीज हमारे मनपसंद की, जिनमें हम चाहते हैं कि हम पैसे इन्वेस्ट करें, क्योंकि हमको लग रहा है कि ये कंपनी कुछ दिनों में काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाएगी और हमारे पैसे भी उस कंपनी के साथ ग्रो करेंगे, जिसकी वजह से हमें कुछ फ़ायदा होगा। और हमारे पैसे मतलब बैंक में एफडी में पड़े हुए छोटे मोटे इंटरेस्ट के साथ जो बढ़ रहे हैं वो काफ़ी अच्छे इंटरेस्ट के साथ हमें रिटर्न में मिलेंगे। तो ऐसे समय पर हम स्टॉक खरीदना चाहते हैं तो हम कहाँ पर जाएंगे? देखो, आमतौर पर एक दुकान होती है जहाँ पर हम जाकर के सामान लेते हैं, लेकिन ऐसे हमारे देश में दो एक्सचेंज हैं, वो स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है। एक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है जिसे बीएसई और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है जिसे एनएसई कहा जाता है। अब इनसे अगर आपको स्टॉक खरीदना है ना, तो आप डायरेक्टली जाकर के वहाँ नहीं बोल सकते कि मुझे पाँच रुपये के स्टॉक दे दो एक किलो। <laughs> तो आपको क्या करना होगा ना कि ब्रोकर के थ्रू जाना होगा, क्योंकि आपके पास अथॉरिटी नहीं दी गई है कि आप डायरेक्टली स्टॉक एक्सचेंज से स्टॉक्स खरीद लें। ऐसे कुछ लोग सरकार ने लगाए हुए हैं जिनको ब्रोकर कहा जाता है, जिनके पास हर एक बंदा जा सकता है, पब्लिक जा सकती है कि मुझे फलानी कंपनी के फलाने स्टॉक फलाने रुपए में, अपने रुपए से भी खरीद सकते हो या फिर चाहो तो मार्केट प्राइस पर इतने रुपए में खरीदने हैं, इतने रुपए के इतने स्टॉक्स खरीदने हैं। फिर वो ब्रोकर क्या करेंगे, आपके ऑर्डर को स्टॉक एक्सचेंज में लगाएंगे और ये भी चीज़ आप बताएंगे कि आपको एनएसई से खरीदने हैं या फिर बीएसई से खरीदने हैं, ये आप बताते हैं। और जब आपने बता दिया स्टॉक ब्रोकर को सारी चीज़ें, तो वो जा करके आपका एक आपके पैसे लेते हैं, वहाँ पर जाके खरीदते हैं और आपको ला करके दे देते हैं। ठीक है, तो ये बीच के हो गए, तो ज़्यादातर हिंदी में इन्हें दलाल कहा जाता है, पर ठीक है, हम कहेंगे ब्रोकर, जैसा कि स्टॉक ब्रोकर कहला रहे हैं। अब इनकी कमाई कहाँ से होती है? तो इनकी कमाई जो है ना दोस्तों, ये होती है कमीशन से। जब इन्होंने आपके लिए कुछ काम करके दिया तो इन्होंने कुछ ब्रोकरेज लिया आपसे। जब भी आपके लिए कुछ काम किया, ये ब्रोकरेज आपसे लेते हैं कि भाई मैं आपका ये काम तो कर दूंगा लेकिन मैं इतने रुपए लूंगा। अब ये जो ब्रोकरेज है ना, हर कंपनी का अलग-अलग होता है। आपने ज़ीरोधा पर अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर आप ग्रो पर कर रहे हैं या फिर आप जिस भी एप्लीकेशन पर कर रहे हैं, शेयर खान पर कर रहे हैं, इनका सभी का अलग-अलग एक स्ट्रक्चर होता है जिसके अकॉर्डिंग ये चार्ज करते हैं। कई सारे बोल सकते हैं कि आप एक बार खरीद रहे हो उसका मैं कुछ चार्ज करूंगा, आप फिर बेच रहे हैं तब भी मैं चार्ज करूंगा, हर एक ऑर्डर पर चार्ज वो आपसे ले रहे हैं। कुछ बोलते हैं कि हम सालाना आपके जो, आ, आ, जो आपका डीमैट अकाउंट है, आपको एक चीज़ और बता दूं कि जब आप मार्केट में कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं, कोई स्टॉक खरीदना चाहते हैं, तो आप अपने डायरेक्टली बैंक अकाउंट से नहीं खरीद सकते हैं। आपका एक डीमैट अकाउंट होता है जो कि आपके शेयर शेयर होल्ड करने के लिए और स्टॉक्स वगैरह खरीदने बेचने के लिए काम आता है। तो ये अकाउंट का मेंटेनेंस भी चार्ज आपसे जो है ब्रोकर लिया करते हैं। ज़्यादातर डिस्काउंट ब्रोकर्स जो है ना वो आपसे बीस रुपये चार्ज लेते हैं एक आ, काम करने का आपकी, कि आपके लिए खरीद के दिया या बेच के दिया। अब आपको ये टर्म समझ में आई कि यार डिस्काउंट ब्रोकर कुछ नया बोला है, तो चलिए मैं इनके बारे में बताता हूँ कि क्या होते हैं। लेकिन उससे पहले आप जान लें एक ऊपर ऊपर कि स्टॉक ब्रोकर कैसे काम कर रहा है। स्टॉक ब्रोकर जब भी कोई निवेशक उनके पास आता है, जैसे कि मैं ट्रेड करना चाहता हूं तो मैं स्टॉक ब्रोकर के पास जाऊंगा तो वो मेरा एक डीमैट अकाउंट खुलवाएंगे, ट्रेडिंग अकाउंट खुलवाएंगे। और इस अकाउंट के थ्रू जब मैं उन्हें बोलूँगा कि मेरे को इतना सारा चीज़ें खरीदनी है, मान के चलिए मैंने किसी कंपनी का नाम लेकर बोला कि इसके पचास शेयर मुझे इतने रुपए में ला कर दीजिए और मैंने उन्हें एक प्राइस बताया, तो वो ब्रोकर क्या करेंगे कि मुझसे ये ऑर्डर ले करके कम स्टॉक एक्सचेंज तक पहुंचाएंगे, ठीक है। और वहाँ पर अगर उन्हें कोई बेचने वाला मिल जाता है तो वो शेयर ला करके मुझे दे देते हैं। अब चलते हैं डिस्काउंट ब्रोकर जो मैंने चीज़ बोली थी उसके तरफ। तो देखिए बेसिकली ये जो स्टॉक ब्रोकर्स होते हैं ना, दो टाइप के होते हैं। एक होता है प्रीमियम स्टॉक ब्रोकर या कहें फुल सर्विस स्टॉक ब्रोकर, जो कि पूरी सर्विस दिया करते हैं, और दूसरे होते हैं डिस्काउंट ब्रोकर। जैसे कि नाम से स्पष्ट है डिस्काउंट ब्रोकर के कि भाई ये अपने चार्जेस में काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, आपको काफ़ी कम पैसों में करने के लिए काम मिल जा रहा है। दूसरे हैं फुल सर्विस या प्रीमियम, यानी कि ये जो काफ़ी ज़्यादा पैसे लेते हैं आपसे हर एक काम को करने का। लेकिन दोनों के काम में अंतर क्या है, क्या चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं फुल सर्विस वाले और डिस्काउंट वाले क्या चीज़ें नहीं दे रहे हैं, उन पर बात करते हैं। फुल सर्विस या प्रीमियम ब्रोकर वो होते हैं जो कि डीमैट अकाउंट तो खुलवा ही देते हैं, साथ में उनकी ट्रेडिंग भी करके देते हैं कि आप क्या खरीदने वाले हो, कितना खरीदने वाले हो, लाकर भी देते हैं। लेकिन इसके अलावा क्या खरीदना है उसकी टिप्स भी देते हैं। वो ये भी बताते हैं और समय समय पर आपके जो अकाउंट हैंडल करके ये भी बताते हैं कि यार आप क्या खरीदना चाहिए, आपको कहाँ पर चांसेस है कि वो बढ़ेगा। गारंटी नहीं देते हैं, लेकिन हाँ आपको टिप्स ज़रूर देते हैं कि हाँ ये करना चाहिए या वो करना चाहिए, कब खरीदना है, कब बेचना है, कब आपको मार्केट में एंटर करना है, कब आपको मार्केट से निकल जाना है, ये भी चीज़ें आपको टिप्स में दी जाती हैं। इसी वजह से इनका कस्टमर सपोर्ट काफ़ी अच्छा होता है, जिसकी ये फीस भी चार्ज करते हैं, कुछ ज़्यादा फीस लेते हैं, डिस्काउंट ब्रोकर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा फीस चार्ज करते हैं। अभी जो मार्केट में अवेलेबल फुल सर्विस या प्रीमियम स्टॉक ब्रोकर हैं वो कौन-कौन से हैं वो मैं आपको बता दूं। एक है आईसीआईसीआई डायरेक्ट, दूसरे हैं एचडीएफसी सिक्योरिटीज, तीसरे हैं शेर खान, इनके बारे में आपने सुना ही होगा, Motilal Oswal, IIFL securities, SBI या एसबीआई सिक्योरिटीज और एक्सिस सिक्योरिटीज। ये जो है फुल टाइम फुल सर्विस या प्रीमियम स्टॉक ब्रोकर कहलाते हैं, जो कि चार्जेस काफ़ी लेते हैं लेकिन आपको समय समय पर टिप्स भी देते हैं। अब आते हैं डिस्काउंट ब्रोकर की तरफ कि डिस्काउंट ब्रोकर कैसे काम करते हैं। तो डिस्काउंट ब्रोकर का सीधा सीधा काम है यार, आप अपने गणित खुद कीजिए, हम आपको ना ही कोई टिप्स देंगे ना ही कुछ समझाएंगे, हम सिर्फ आपको एक प्लेटफॉर्म देंगे जिस पर आप ट्रेडिंग कर सकते हो। आपको ये नहीं बताया जाएगा कि कौन सा स्टॉक आपको खरीदना है, कब खरीदना है, कैसे खरीदना है, ठीक है, और कब आपको मार्केट से निकलना है। सारी चीज़ें आप कैलकुलेट कीजिए, सिर्फ हम आपको एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं। अब जैसे आप मान के चलिए फुल सर्विस में आप काफ़ी समय से कर रहे हैं और अब आपको मार्केट की काफ़ी अच्छी समझ हो गई है, लेकिन उसके बाद भी ऐसे स्टॉक ब्रोकर को पैसे देना जो आपको टिप्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जो जिनकी आपको ज़रूरत नहीं है, ऐसे समय पर आप क्या करेंगे, आप जाएंगे डिस्काउंट स्टॉक ब्रोकर की तरफ कि भाई अब मैं सब कुछ खुद कर लूँगा, मुझसे चार्ज कम लो। तो ये डिस्काउंट ब्रोकर वो कहलाते हैं। तो इनमें ज़्यादातर हैं दोस्तों Zerodha, Groww, Upstox, Angel One, ये आपने नाम सुने होंगे। ये सारे जो हैं, या पेटीएम मनी, ये सारे जो है डिस्काउंट ब्रोकर हैं जो कि आपको किसी प्रकार के टिप्स नहीं देते हैं, सिर्फ आपको प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं कि इस पर जाकर के आप अपनी ट्रेडिंग कीजिए, चाहे आप म्यूचुअल फंड खरीद रहे हो, चाहे आप शेयर मार्केट में शेयर्स खरीद रहे हो। किस कंपनी खरीदना है आपको खुद सर्च करना होगा, कंपनी देख करके आप सर्च करेंगे, ढूंढेंगे और उसके बाद आप खुद कैलकुलेट करके अलग अलग ट्रेंड्स लगा करके, अलग अलग इंडिकेटर्स लगा करके चेक करेंगे और फिर आप अपने ट्रेडिंग करेंगे। इसमें जितना भी फ़ायदा होगा, जितना भी घाटा होगा वो आपका होने वाला है, कंपनी आपसे नहीं लेगी। कंपनी सिर्फ आपसे क्या लेगी, बीस रुपये। बीस रुपये भी नहीं लेते हैं, मतलब उनके अलग अलग चार्जेस रहते हैं, लेकिन ज़्यादातर मैक्सिमम अमाउंट वो बीस रुपये ही हो पाता है हर एक डिलीवरी का, हर एक बेचने पर जो भी आपको मिलने वाला है उस पर। तो चलिए एक बार फिर से जान लेते हैं कि स्टॉक ब्रोकर क्या क्या सुविधाएं प्रोवाइड करते हैं। सबसे पहली चीज़, शेयर बाजार में निवेश करने की सुविधा दे रहे हैं। अगर आपके पास आपको पता ही नहीं कोई कोई स्टॉक ब्रोकर है तो आप कैसे ही निवेश करेंगे ना, तो ये सुविधा आपको स्टॉक ब्रोकर के थ्रू मिल जाती है। अगर आप एक फुल सर्विस या प्रीमियम स्टॉक ब्रोकर ले लेते हैं तो ये आपको जो है समय समय पर, क्योंकि उनको स्टॉक मार्केट की समझ है, तो वो आपको समय समय पर टिप्स भी दे सकते हैं और आपको सलाह भी दे सकते हैं कि कब आपको कितना पैसा कहाँ पर लगाना है और कब निकल जाना है। स्टॉक ब्रोकर अपने ग्राहकों के तरफ से स्टॉक्स को खरीदते और बेचते हैं और साथ ही साथ साथ जितनी भी कागजी कार्रवाई है, वैसे आजकल तो एप्लीकेशंस हैं तो ज़्यादा कागजी कार्रवाई की ज़रूरत नहीं होती, ये सारा पीछे का जो काम है वो संभालते हैं ताकि आपको ज़्यादा काम ना करना पड़े। शेयर बाजार में कोई नया निवेश, कुछ नया कुछ ट्रेडिंग आ रही है तो उसके बारे में भी अपने ग्राहकों को सूचित करते हैं ताकि वो उस चीज़ का लाभ उठा सकें। जैसे आईपीओ वगैरह आते रहते हैं उनके बारे में बताना, ये भी अच्छे स्टॉक ब्रोकर की एक निशानी है। शेयर मार्केट में निवेश करने के लिए जो आवश्यक अकाउंट होते हैं, डीमैट अकाउंट, ट्रेडिंग अकाउंट, ये खुलवाते हैं और प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं कि भाई इस पर आप ट्रेडिंग कीजिए। जैसे कि एप्लीकेशंस हैं, काइट हो गया है, ग्रो हो गया है, है ना, ये सारी एप्लीकेशंस। और अगर किसी को कुछ ज़रूरत है, कुछ सवाल किसी के मन में आ रहे हैं कि यार ट्रेडिंग ऐसे क्यों नहीं हो रही है, वैसे क्यों नहीं हो रही है, कैसे करनी है, तो इसके भी जवाब देते हैं। ये हेल्पिंग नेचर भी हर एक कंपनी का होता है, तभी आप उनके प्लेटफॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो ये कस्टमर सपोर्ट आपको हमेशा मिलेगा। अब बात आती है कि ज़्यादा अच्छे कौन से हैं, डिस्काउंट वाले या फिर प्रीमियम वाले। तो दोस्तों अगर आप शुरुआती दौर में अभी जा रहे हैं तो आप प्रीमियम ले लीजिए, कुछ समय तक उनको थोड़ा पैसा दीजिए, लेकिन उससे क्या होगा, आपको समझ आएगी कि क्यों वो बोल रहे हैं, क्या चीज़ है, उनसे आप सीखिए कि कैसे कैसे मार्केट को पढ़ा जाता है। एक बार आप उसमें पारंगत हो गए, छः सात महीने अगर आप पारंगत हो गए तो उसके बाद जो है आप डिस्काउंट वाले लीजिए और खुद कैलकुलेशन करके सीखिए। तो ये है दोस्तों स्टॉक ब्रोकर के बारे में सारी बातें। I hope मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया होगा। एक और वीडियो थोड़े दिनों में आएगा कि स्टॉक ब्रोकर कैसे बने, तो उसके लिए आपको चैनल पर बने रहना ज़रूरी है। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, घंटे का बटन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।